क्या कहा इसने?
कह रहा है कि आप सीधा सीधा।
हमने बैठ के देखी मूवी बर्लिन और जैसे ही देखी है अंदर से आवाज आई,
क्यों हिला डाला ना?
दिमाग हिल गया यार एकदम से भाई।
अरे
ऐसे चल रहा था, ऐसा लग ही नहीं रहा था कि मैं पिक्चर देख रहा हूं, ऐसा लग रहा था मैं कोई ग्राफिक नॉवल है, ऐसा लग रहा था मैं पन्ना दर पन्ना पलटे जा रहा हूं और एक के बाद एक कोई नई लेयर खुले जा रही है।
हम्म, हाँ,
और जैसे टुवर्ड्स ही आप एंड पहुंचते हो, लास्ट का चैप्टर होता है भाई, उसके अंदर एक के बाद एक ट्विस्ट आने शुरू होते हैं।
ओए होए होए होए, ट्विस्ट पे ट्विस्ट, ट्विस्ट पे, आखिरी पंद्रह मिनट सिर्फ ट्विस्ट है मूवी के अंदर।
अरे भाई
और हम कोई स्पॉइलर नहीं देंगे। अगर आप सोच रहे हो कि ये movie review के अंदर स्पॉइलर मिलेंगे, सस्पेंस पिक्चर है, हम बिल्कुल स्पॉइलर नहीं देंगे। हमें बहुत गुस्सा आता है जो भी लोग स्पॉइलर देते हैं, पर जिस तरीके से ये डायरेक्ट की हुई है, जिस तरीके से लिखी गई है, जिस तरीके से लोगों ने एग्जीक्यूट किया है,
where is this guy Atul Sabharwal sir, आपके हाथ का है, चूमना चाहते हैं, इतनी प्यारी फिल्म कैसे लिख दी आपने
वाह, what a movie man, what a movie. अगर आप ये सस्पेंस थ्रिलर टाइप के अगर आप फैन हो मूवीज के,
भाई। खास तौर पे जो स्पाई वाला जॉनरा होता है, ओए होए, जब मतलब समझ में नहीं आ रहा होता भाई कौन चोर है कौन नहीं है, मतलब यार चोर पुलिस वाला खेल नहीं है, यहाँ पे अलग प्लॉट बनाया होता है।
हाँ, हम्म,
अगर आपने ट्रेलर देखा है, जो कि हमने बोला था कि देख लो जाके क्योंकि फिल्म बढ़िया लग रही है, आपने नहीं देखा क्योंकि आप भी एक नंबर के कामचोर हो।
पता है हमें,
जब तक कोई बड़ी ऐसे शू शाह टाइप की पिक्चर नहीं आएगी आपने देखनी नहीं है, लेकिन फिर भी हमारी जिम्मेदारी बनती है आपको बताना कि कोई बढ़िया पिक्चर आई है वो देख लो।
शानदार,
ट्रेलर के अंदर पता चल जाता है कि भाई साहब यहाँ पे कुछ तो स्पाई वगैरह हैं, एजेंसीज इन्वॉल्व हैं, एजेंट्स इन्वॉल्व हैं, और उसके अंदर एक ऐसा बंदा पकड़ लिया उन्होंने जो कि डेफ है, जो कि म्यूट है, और उसके ऊपर शक है कि ये शायद रशियन प्रेसिडेंट जो 1993 का टाइम दिखा रखा है उस टाइम पे इंडिया आ रहे हैं और उनके असैसिनेशन का एक प्लॉट है जिसके लिए, जिसकी वजह से उस बंदे को पकड़ा गया है।
हम्म
और उस वो बंदा क्योंकि डेफ एंड म्यूट है तो Aparshakti Khurana जो कि टीचर होते हैं, इंस्ट्रक्टर होते हैं, इंटरप्रेटर होते हैं, डेफ एंड म्यूट जो जो लैंग्वेज होती है, जो साइन लैंग्वेज होती है उसके इंटरप्रेटर होते हैं, उनको बुलाया जाता है कि भैया इनको समझो, ये बताओ कि क्या कर रहे हैं क्या नहीं कर रहे।
हम्म जी हाँ। तो मूवी का स्टोरी ऐसी है कि आप जब जैसे ही शुरू होता है आ, तो पता लगता है कि रॉ <laughs> नहीं <laughs> विंग विंग है, विंग, हाँ वो हाँ चिकन विंग, जो विंग विंग वालों के जो ऑपोजिट साइड है इंटेलिजेंस ब्यूरो, ब्यूरो खाली bureau, no no intelligence, सिर्फ ब्यूरो नाम लिया जा रहा है,
नहीं बोलना, नहीं बोलना हमने, विंग है ये, विंग है, चिकन विंग बोले आप, bureau bureau bureau, बिना इंटेलिजेंस नहीं है, what is this यार।
इंटेलिजेंस नहीं है ब्यूरो, सिर्फ ब्यूरो। अब ब्यूरो से आप अंदाजा लगा लो शायद ये इंटेलिजेंस वाले ही होंगे।
हाँ शायद,
उन्होंने एक बंदा पकड़ लिया है, डेफ एंड म्यूट है वो बंदा, और Ishwak Singh ने शानदार एक्टिंग करी है, उसको पकड़ा एक माउजर के साथ। अब माउजर सबको पता है जर्मन बंदूक है, तो अब वो एक बंदे को बुला के ला दे।
हाँ वैसे सबको नहीं पता है, तुम्हें कैसे पता है इतना, कौन सी हरकतें कर रहे हो तुम?
ये नहीं नहीं, वो बचपन में आती ना छर्रे वाली गन, उस पर लिखा होता था माउजर मेड इन जर्मनी।
हाँ तो अच्छा ऐसे आता था, अच्छा
हाँ छर्रे, मैं, तो मैं एज्यूम कर रहा हूँ कि माउजर <laughs> जर्मनी की है, मुझे कुछ नहीं पता यार, मेरे घर पे छापा नहीं हुआ।
हमने तो सैंतालीस सुनी है सिर्फ,
ओह एके, तो उसके भी कई नाम आते हैं, पर <laughs> अपार नहीं, मुझे कुछ नहीं पता, मुझे <laughs>
तुम्हें कैसे पता है इतना सब? गन्स विद पीके है?
मुझे कुछ नहीं पता। तो अपार शक्ति जो कि एक टीचर होते हैं डेफ एंड म्यूट चिल्ड्रन के, उनको बुला के लाते हैं कि भाई देखो हमने ये बंदा पकड़ा है, अब तुम्हें इसकी इंटेरोगेशन करनी है, क्योंकि ब्यूरो वाले उनको ये साइन लैंग्वेज नहीं सिखाई जाती क्योंकि इंपॉर्टेंट नहीं है।
हाँ। नहीं ठीक है, मतलब सबको नहीं पता होती है और वो इसके लिए अपार शक्ति को बुला के लाते हैं।
हम्म।
बट uh, किस्मत उनकी कुछ ऐसे होती है कि एक तरफ uh, मतलब वो जो है उनके ऊपर आ जाते हैं आरोप के वो कॉम्प्रोमाइज हो गए हैं, उनको शायद किसी दुश्मन पावर से शायद उन्होंने हाथ मिला लिए या किससे हाथ मिला लिए हैं, किसके प्रेशर में वो काम कर रहे हैं, लगातार उनके ऊपर डाउट बढ़ जाता है।
हम्म। हाँ।
Rahul Bose जो कि इंटेलिजेंस नहीं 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 सिर्फ ब्यूरो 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 के जो बने होते हैं रशियन डेस्क के जो हेड बने होते हैं वो सौंदी साहब, तो सौंदी साहब जो होते हैं वो बाद में बोलते हैं कि भाई मेरे को इस पे डाउट हो रहा है, और वहां से कहानी जो है आगे बढ़ती है।
नहीं, सिर्फ ब्यूरो, ब्यूरो में, ब्यूरो। सोंधी, सोंधी साहब, हाँ।
इस सब के बीच में रशियन प्रेसिडेंट के असैसिनेशन का प्लॉट कैसे बीच में आया, यहाँ पर कैसे कैसे मतलब और कोई एजेंसीज के नाम आते हैं, कैसे आते हैं, सब आप पिक्चर देखोगे आपको समझ में आएगा। एक तो फिल्म बोलने में वो बात नहीं है जो बात पिक्चर बोलने में है।
पिक्चर, ये इतनी बढ़िया पिक्चर है और बीच बीच में नए कैरेक्टर्स इंट्रोड्यूस होते हैं और Rahul Bose का कैरेक्टर बिल्कुल वैसे अगर आपने दिल धड़कने हो दो देखी है तो उसमें जो प्रियंका चोपड़ा के पति बने होते हैं कि इरिटेटिंग कि इस बंदे को गुस्सा में मार दूंगा मैं।
पिक्चर, हाँ। अच्छा। <laughs>
ये इस मूवी में भी ऐसी है, इनको रोल ही ऐसे मिल रहे हैं कि लोग इनसे ऑटोमेटिकली नफरत करने लगे कि ये क्यों कर रहा है यार ऐसा, ये प्लीज यार इसको ये सब मत करने दो।
यार होते होंगे एजेंट वगैरह टाइप के लोग जो बड़े लेवल में बैठे हैं, होते होंगे, क्या पता है ऐसे।
हम्म, होते होंगे।
हमारा तो कभी वास्ता नहीं पड़ा ना, भगवान करे पड़े कभी।
टच वुड भाई, हमें हमारा कोई वास्ता नहीं है।
<laughs> हाँ हमारा वास्ता बस इतना ही था कि हमने पिक्चर देखी और इतना रियलिस्टिक लगा सब कुछ। 1993 के टाइम पीरियड में बेस्ड है सब कुछ। एक तो इतना उन्होंने वो सब डाल दिया ना कि बर्लिन नाम भी रख दिया, उसके नाम का कैफे दिखाया कि भी दिल्ली के अंदर है।
हम्म, बोले हाँ, तो जो भी लोग सोच रहे थे कि वो माउजर से बर्लिन से, बर्लिन में कुछ रिलेटेड होगा, कुछ जर्मनी एसोसिएटेड होगा कि रशियन प्रेसिडेंट आ रहा है तो ये बर्लिन नाम क्यों है, जर्मनी क्यों है?
उन्होंने यार उस टाइम के उस टाइम पीरियड की ना बड़ी सारी चीजें उन्होंने मतलब सारी चीजें सेट करने में ऐसे डाली हैं कि अब तो जैसे liberalisation, privatisation, globalisation, cold war के बारे में बात करी है उस टाइम, मतलब किस तरीके से वो पूरा वर्ल्ड रिक्रिएट करा गया है।
हम्म हम्म cold war, हम्म
उस टाइम की जो हेडलाइंस चल रही थी कि भाई उसके अंदर नेम ड्रॉप किया गया कि भाई यूएस की खबरें हैं या कि यूएस एंटी हो रहा है, और रशिया और इंडिया की जो उस टाइम पे बात चल रही है कि क्रायोजेनिक इंजन्स की बात चल रही थी कि उसकी डील करेंगे, मिसाइल्स वगैरह की बात करेंगे, यूएस अपोज कर रहा है, सारा वर्ल्ड रिक्रिएट करा है।
हम्म हम्म हम्म
वो डीजल वाली बसें जो पुरानी चलती थी डीटीसी की वो भी दिखाई है वो
सही में यार, मैं वो बस स्टॉप कैसे क्रिएट किए हैं यार इन्होंने, मैं तो ये सोच रहा हूँ जो उस टाइम पे वो बस स्टॉप होते थे।
यार। और उसके साथ और वो जो जिस जिस तरीके से गाड़ियां भी दिखाई हैं, वो गाड़ियां पद्मिनी, पद्मिनी नाम था, हाँ, तो वो वाली दिखाई
हाँ, फिएट की पुरानी पुरानी, हाँ पद्मिनी, पद्मिनी और प्रेसिडेंट दो होती थी। और और मारुति भी आती है एक वो वाली जो स्क्वायर लाइटों वाली मारुति, मैं कहा एंशिएंट हो गई, मेरे पास थी वो, उस पर गाड़ी चलानी सीखी मैंने।
पुरानी। आए क्या बात है।
आ, क्या मजेदार गाड़ियां होती थी। और एक बार भी आपको ऐसा नहीं लगेगा कि ये नई चीज को पुराना, वो पूरा दिल्ली दिखाया गया है, उसके अंदर कनॉट प्लेस दिखाया गया है, आईएनए मार्केट, सफदरजंग, अलग अलग जगह पर आपको एक बार भी ऐसा नहीं लगेगा कि आप हमेशा सोचते रहोगे यार ये कैसे किया होगा इन्होंने, कैसे रिक्रिएट किया होगा।
मतलब मैंने आखिर में क्रेडिट्स ऐसे मैं देख रहा था तो उन्होंने कई बार लिखते हैं ना कि यहाँ पे ये यूनिट था, ये यहाँ पे काम कर रहा था, तो उसके अंदर दिल्ली लिखा हुआ था, भोपाल लिखा हुआ था, आगरा लिखा हुआ था।
हम्म।
तो मतलब ये सिर्फ दिल्ली में शूट नहीं हुई है।
अच्छा। हम्म।
और मजे की बात एक और भी है कि अगर इन्होंने सेट बनाए हैं तो वो सेट फिजिकल सेट बनाए हैं।
हाँ।
मतलब मुझे तो ऐसा नहीं लगा कि इसमें कोई क्रोमा वगैरह का इस्तेमाल करा है और ऐसे फेक सेट बना दिए, ग्राफिक्स डाल दिए, सब कुछ ऐसे ऑन लोकेशन सारी चीजें लग रही थी।
कहीं भी नहीं लगा। नहीं। हम्म।
और यार एक खासियत और भी थी यार, बड़ी ऐसे तूने देखा जिस टाइम पीरियड को दिखाने की कोशिश करी और थोड़ा रशिया वशिया ये वो सब चीजें डाली हैं, थोड़ा डार्क सी टोन थी पूरी पिक्चर की, थोड़ी सी ग्रीनिश टिंज आ रही थी, फिल्टर लगा रहा जो भी लगा रखा वो थोड़ी ग्रीनिश टिंज आ रही थी, थोड़ा अलग।
क्या? हम्म। हम्म। फिल्टर लगा रखा था। <laughs> बहुत बढ़िया।
मतलब इनका मैं एक इंटरव्यू भी देख रहा था डायरेक्टर साहब को, कह रहे थे कुछ अलग फॉर्मेट में शूट करी है इन्होंने, एनामॉर्फिक एनामॉर्फिक फॉर्मेट में शूट करी है।
हम्म। अच्छा। ओ ये मैंने नहीं बताया कि की होता है यार, पता नहीं की होता है, होता होगा बड़े लोगों के, बड़े लोग।
वो वो ऐसी हो भाई, अलग बड़े लोगों की बड़ी बातें होती हैं।
<laughs> तो हम तो यही देख सकते हैं। पर बैकग्राउंड म्यूजिक, आप कोई मूवी के अंदर कोई गाना नहीं है, कोई फालतू का आइटम नंबर, लव स्टोरी, कोई कनेक्शन कुछ नहीं है, बिल्कुल स्टिक टू द रूट्स है कि सस्पेंस दिखाना है, असैसिनेशन अटेम्प्ट वाली चीज दिखानी है, इंटेरोगेशन दिखानी है, वही दिखाया है पूरी मूवी में।
और वो इंटेरोगेशन सीन्स कितने इंटेंस हैं यार, मतलब जो अपार शक्ति मेन तो ये यहाँ पे ठीक है, Rahul Bose तो बीच बीच में अपना बटन दबा के वो वो कर रहे होते हैं इंटरकॉम, हाँ भाई नहीं बोलना, ये पूछना है, ये नहीं पूछना है।
हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन जो आपस में भाई मतलब क्या नाम है, अपार शक्ति और Ishwak Singh, इनकी आपस में जो चल रही होती है, जो साइन लैंग्वेज के अंदर, और अपार शक्ति लगातार साइन लैंग्वेज के साथ साथ वो डायलॉग्स भी बोल रहा होता है।
अपार शक्ति डायलॉग भी बोल रहे हैं।
Ishwak Singh ने पूरी फिल्म के अंदर एक डायलॉग, मतलब ऐसा भी नहीं कि जब वो फ्लैशबैक भी दिखा रहे हैं Ishwak Singh का, तो यही दिखाया कि भाई बचपन से ही वो डेफ एंड म्यूट था, तो उसका एक भी डायलॉग नहीं है, बीच में एक आधी साउंड थी ई, ई, वो एक दो जगह पे वो आया था जब वो जिंजर टी वाली वो एक वो रेफरेंस आया था, तो उसके अंदर हल्की सी आवाज आ गई, अदरवाइज Ishwak Singh की आवाज भी नहीं है पूरी फिल्म में।
हम्म। हाँ जी ये पर क्या एक्टर है यार बंदा।
और वो आपस में भाई वो जो इंटरप्ले उनका चल रहा था, वो जो कैरेक्टर्स का आपस में, और जो एक मैं तो कहूंगा केमिस्ट्री भी बन गई थी, वो जिस तरीके से भाई चल रहा था, एक इधर एक इधर, और वो लगातार।
हम्म। बहुत बढ़िया।
और एक एक खासियत और है डायरेक्टर साहब ने जो क्रिएट करने की कोशिश करी है कि ज्यादातर बंद कमरे के अंदर ये पिक्चर चल रही थी, तो आपको भी लगातार ऐसा लग रहा था कि आप भी उसी मतलब बंद कमरे के अंदर ही फंसे हुए हो।
हम्म। हम्म।
और उसके साथ में अगर आपको ये टेंशन महसूस नहीं हो रही है कैरेक्टर्स की, और जिस तरीके से जो कहानी आगे बढ़ रही है, स्पाई थ्रिलर है, सस्पेंस बना हुआ है, हल्का थ्रिल आ रहा है, उसमें अगर कोई कमी अगर रह गई थी तो वो थी आपके बैकग्राउंड म्यूजिक की।
हम्म। बैकग्राउंड म्यूजिक, और
अब यहां पे वो भी
पर बैकग्राउंड म्यूजिक की मुझे बहुत ज्यादा कमी नहीं खली।
नहीं, नहीं मैं कमी एज इन देखो मेरे को इसमें आप अदरवाइज मत ले लेना, मैं ये नहीं कह रहा कि बैकग्राउंड म्यूजिक नहीं था, मैं ये कह रहा हूं कि मिनिमलिस्ट था, बिल्कुल जितनी जरूरत है, हल्की हल्की, बिल्कुल जरा मध्यम मध्यम कान में पड़ रहा है।
क्या? हाँ। मिनिमलिस्टिक, हल्का हल्का।
एक बड़ी खास ये तरीका था कि उन्होंने एक सिंगल नोट पे फोकस करा म्यूजिक के अंदर।
हम्म।
पीछे मतलब वो जो राइजिंग एक नोट होता है, आपने हैंस जिमर के म्यूजिक स्कोर में बहुत बार ऐसा सुना होगा कि डार्क नाइट या कहीं पे भी इंटरस्टेलर इस तरीके एक सिंगल नोट पकड़ेंगे और वो स्लाइट राइज होता रहेगा, ऑक्टेव चेंज करता रहेगा, लेकिन नोट सेम रहेगा।
हम्म हाँ। हम्म बट बहुत टेक्निकल बात कह दिया <laughs> नोट चेंज ऑक्टेव कह रहे क्या बोल रहा है ये आदमी?
I am so sorry. फ़िल्म बड़ी यार, अरे मैं इसलिए कह रहा हूं क्योंकि ये जो काम जो हुआ है ना इस पूरी फिल्म के अंदर, चाहे आप कोई सा भी डिपार्टमेंट उठा लो, चाहे कैमरा उठा लो, चाहे डायरेक्शन उठा लो, चाहे डायलॉग्स, और जिस तरीके डायलॉग्स भी ना यार, जब साइन लैंग्वेज में हो रहा है तो इससे ज्यादा टेक्निकल और क्या हो सकता है।
हाँ। डायलॉग्स बहुत तगड़े है,
मामला टेक्निकल बहुत बढ़िया है इस फिल्म में, मेरे को तो बहुत मजा आया।
बहुत तगड़ा, बहुत तगड़ा, चाहे किसी की एक्टिंग हो, सबकी एक्टिंग, मतलब एक भी आपको इंसान नहीं दिखेगा पूरी मूवी के अंदर जो खराब एक्टिंग कर रहा है, चाहे उसका छोटा रोल हो चाहे बड़ा रोल हो।
एक्टिंग उच्च लेवल
मेन तो देखो Ishwak Singh और Aparshakti Khurana है, बाकी बाकी स्टोरी सबके इधर उधर इधर उधर रिवॉल्व करती रहती है। तो इन दोनों के अगर आप फैन हो अभी तक तो ये मूवी जरूर देखो, अगर नहीं हो तो भी देखो।
यार, मेरे को तो उनका काम भी उनका काम भी बड़ा पसंद आया। वो बड़े सारे टीवी सीरियल्स वगैरह में आते थे पहले, आ, जो विंग विंग के जो चीफ बने हैं, उनका नाम है केजरीवाल, दीपक काजर केजरीवाल।
किनका? वो जो विंग के चीफ चीफ होते हैं, हाँ हाँ, केजरीवाल साहब। अरे के, के, केजरी केजरीवाल साहब से भी आपको प्यार हो जाएगा। और अगर आप इन दोनों के फैन नहीं भी हो अपार शक्ति और इशफाक के, तब भी आप ये मूवी देखो, आपको इनसे प्यार हो जाएगा कि भाई
Rahul Bose की भी बड़ी रिस्ट्रेन्ड परफॉर्मेंस है और देख के खुंदक तो चढ़ती है कि भाई क्या है वो, क्या रहा है ये।
मारो इसको मारो, और आप जोन से नहीं निकल पाओगे।
<laughs>
अभी अभी हमने थोड़ी एक घंटे पहले ही मूवी देखनी खत्म करी है और मुझे तो मैं अभी भी उस जोन से बाहर नहीं आ पाया हूँ, मैं अभी भी उस इंटेरोगेशन वाले और उस जोन में ही हूँ।
हाँ,
तो एक <laughs>
एंड में गाना दे देते ना एक आधा। देखा हमारे इतना बिगड़ चुके हैं हम, ये रेगुलर बॉलीवुड कंज्यूम कर ए, एक आखिर में दे देते कि जैसे आमिर फिल्म के अंदर लास्ट में क्रेडिट्स में एक गाना दे देना शिल्पा राव का, एक लो इस तरह क्यों बूझी मेरे मौला।
एक गाना एक गाना एक गाना डाल दो, कौन सा है सर? हम्म आमिर में एक और भी तो गाना थी, एक और गाना था बीच में, हाँ एंड में,
वो यार वो होगा मतलब बीच में एज सच नहीं था, पूरी पिक्चर जो है वो भागा दौड़ी में चल रही थी, आखिर में क्रेडिट्स में एक गाना आ गया, एक लो इस तरह से क्यों बूझी कुछ, मतलब वो देखो देखो हम तो लालची हैं एज व्यूअर्स, अगर इतनी बढ़िया चीजें मिल गई मेरे को लग रहा है एक आधा गाना और मिल जाता जिसको गाते गाते हम यहाँ स्टूडियो से बाहर निकल जाते।
हम्म इसमें भी दे देते, क्रेडिट्स के साथ साथ आ जाता, बिल्कुल मजा सा आ जाता। तो अगर आप भी तक आपने नहीं देखी है फटाफट से देख लो जाके, ज़ी फाइव पे आपको ये मिल जाएगी, ओटीटी रिलीज है, कोई पैसा वैसा खर्च नहीं करना। आसपास किसी यार दोस्त के पास हो सब्सक्रिप्शन तो उससे मांग लेना, ओटीटी आएगा।
अब खरीद लो ना,
<laughs> चलो खरीद लो, देख लो, एक साल की सब्सक्रिप्शन मिलती है इकट्ठे।
अच्छी पिक्चर है देख लो।
वैसे हम बेच नहीं रहे हैं, हमारे को कोई कांटेक्ट करने की जरूरत नहीं है, पर स्टार हम दे सकते हैं। देखो तो हमारी तरफ से इस बर्लिन मूवी को मिलते हैं पांच में से नहीं चार स्टार, चार यार ए, अगर पांच देंगे तो लोग कहेंगे बिका हुआ है।
पांच चार दे रहे, चार क्यों कर रहे हैं हम? अबे यार ऑनेस्टी यार, honesty is the best policy.
<laughs> अगर तुम भी नहीं नहीं नहीं, आपने 1.5x पे देखी <laughs>
पांच करो यार, अच्छी फिल्म है, मेरे को मेरे को बड़ा मजा आया। आ, आ, नहीं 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 मैंने वो बीच में थोड़ा सा वो कर लिया था, वो अदरवाइज नहीं।
थोड़ी देर, तो आपको वो पेस इंक्रीज हो गई। वैसे मैं मैं एक स्टार इसलिए काटना चाहता हूं क्योंकि कहीं कहीं आपको बीच में लगेगा कि एक आधा कुछ दो चार ऐसे सीन्स हैं जो कि काटे जा सकते थे जिनका कोई सिर पैर नहीं है, तो अगर वो नहीं,
हाँ मतलब वो आ, मैं मतलब मैंने देखा, तू यहाँ पे मिस वो कर रहा है ना, मेरे को ऐसे गलत जगह से दिखा रहा है।
हम्म। <laughs>
मैंने सारी 1.5 पे नहीं देखी है मैंने भाई, मैंने रेगुलर उस पर भी देखी है।
हाँ।
बीच बीच में कहीं अगर जल्दबाजी हो रही थी तो फिर मैं मतलब मुझे जल्दबाजी थी, कोई काम भी था अगर तो बीच में मैं प्रेशर होता है भैया, ऑफिस में काम कर रहे हैं है कि नहीं, तो फिर उस वजह से थोड़ी सी मतलब वो करा।
हम्म। प्रेशर है ऊपर, ऊपर से प्रेशर आ रहा है।
बट अदरवाइज ये फिल्म की पेस जो थी बहुत स्लो थी। कई लोग इसे कहेंगे कि भाई साहब मसाला बुन रहा है, सिम पे ही पकेगा,
हाँ बिल्कुल बिल्कुल, वो सिम पे ही पकने वाली फिल्म थी और आपको थोड़ी सी स्लो लगेगी बट एंड तक आते आते आप कहोगे यार पैसा वसूल है। अगर आपने नई सब्सक्रिप्शन लिया आप कहोगे पैसा वसूल, तो ठीक है वो दो तीन सीन और अच्छा पांच बहुत ज्यादा हो जाते हैं यार, बहुत बहुत ज्यादा हो जाते हैं, पांच नहीं चार।
तो फिर तो फिर काट क्यों रहा है, स्टार क्यों काट रहा है? अच्छा एक सीन तो मेरे को भी हल्का सा खटका था कि सारे इतने बढ़िया बढ़िया सीन थे, सब कुछ था, एंड में लाके सब समअप भी कर दिया कि इंटेंशंस क्या थी, असल राइवलरी क्या थी, कहाँ असैसिनेशन, कौन सा असैसिनेशन, ऐसी सारी बातें जो थी वो सब कुछ एंड में आते आते समझ में आ जाएगा आपको।
हम्म।
लेकिन बीच में एक आधा सीन जैसे मेरे को वो वो खटका थोड़ा सा, जब वो शादी का एक सीन आता है, वो स्पॉइलर इसमें कुछ नहीं है, तो अपार शक्ति
शादी के लिए, हाँ मतलब अपार शक्ति के घर वाले बुलाते हैं कि यार तेरी शादी के लिए हमने एक लड़की देखी है, गवर्नमेंट जॉब करती है, जाके उनके फादर से मिला, लड़की से मिला, वो जाते हैं, वो तीन चार पांच मिनट का सीन है, वो कोई जरूरत नहीं थी उसकी, वो नहीं होता सीन तो कोई स्टोरी इंपैक्ट नहीं होती, तो कुछ नहीं होता।
वो एक दो डायलॉग, क्योंकि उससे पहले उनकी मदर का फोन कॉल दिखा दिया अपार शक्ति की, और उस ठीक उस सीन के बाद Rahul Bose के साथ उनका इंटरेक्शन भी दिखा दिया उस सीन के बारे में ही।
हाँ।
तो अगर ये सिर्फ ऐसे भी हो जाता ना तो भी एक बार को चल जाता। अब इससे वैसे फर्क कितना पड़ता, पांच एक मिनट का फर्क पड़ता फिल्म की लेंथ में।
कोई फर्क नहीं पड़ता। चलो पांच सात मिनट, चलो पांच सात मिनट और एक आध जगह और दो थे
लेकिन और इससे होता ये कि थोड़ी और टाइट हो जाती।
और टाइट हो जाती।
मैं ऐसे कंप्लेंट नहीं कर रहा हूं, लेकिन बस ठीक है, लाल देखो लालच बुरी भला है, लेकिन थोड़ा तो कर सकते हैं
हाँ। और एंड में भी आप सोचते रह जाओगे, पर ये भी एक अच्छी बात है कि एंड में आप सोचते रहोगे कि ये ये मतलब ये हुआ तो ये क्यों हुआ, आप अपनी थ्योरी आपको लगानी पड़ेगी।
यार। बहुत सारे वैसे वाइड शॉट्स भी इस्तेमाल कर रहे हैं इन्होंने, मतलब एंडिंग भी जो थी वो एकदम ऐसे वाइट ग्रे के बीच में आखिर में हीरो छोड़ दिया।
हाँ। हाँ।
अब आर्टिस्टिक फिल्म में मैं भी आर्ट ढूंढ रहा हूँ, मैं कहा सारे ग्रे के बीच में एक हमारा हीरो फंसा हुआ है कि वो वो मतलब डार्क है या मतलब ब्लैक है या वाइट है, वो ग्रे में फंसा हुआ है हमारा लड़का, उसने सही काम करा नहीं करा, वो पेट्रियट था वो नहीं था, क्या था क्या नहीं था, मतलब एंडिंग भी इस तरीके से आर्टिस्टिक छोड़ी है।
हाँ। हाँ, कौन है वो हीरो? हाँ, क्या उसने हाँ सही किया, उसने गलत किया, तो आप भाई ये कौन है ये हीरो, इसके लिए आप बर्लिन देखो। तब तक हम चलते हैं आपके लिए और क्रिकेट पे या और एंटरटेनमेंट पे वीडियोस बनाने के लिए।
बहुत सारे कर लेते हैं हम।
हम्म, मेरा नाम है Prashant Kapoor और आप देख रहे हैं स्विच।
मैं Abhishek Manchanda, स्विच।